यूँ तो zoo का हमारी ज़िंदगी में काफ़ी महत्व रहता है। zoo हम सबको रिसर्च करने में मदद करती है और जो जानवर हमें टीवी या किताबों में देखने को मिलते हैं वो आपको zoo में देखने को मिल जाते हैं। अब ये तो हो गई zoo की खासियत, लेकिन zoo के पीछे का secrete हर एक देख सकता है, लेकिन उसे महसूस कोई कोई कर पाता है। जो हाथी कल पूजा जा रहा था, आज वो zoo में जंजीरों में बंद कर रह गया। जो शेर कभी जंगल का राजा होता था, आज वो zoo में एक पिंजरे में बंद कर रह गया। जिस बंदर की हरकतों से पूरा जंगल हरा भरा रहता था, आज वो बंदर zoo में कैद होकर रह गया। zoo अब रिसर्च सेंटर कम इंटरटेनमेंट का कारण लोगों के लिए ज़्यादा बनकर रह गया है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो ये जो सभी जानवर हैं, कहीं ना कहीं आप किताबों या टीवी शो में तो आसानी से देख लेते हो, लेकिन ये जो रेस्क्यू की कहानियाँ हैं, फर्स्ट एड कैसे एनिमल को दें, शायद ही किसी बुक्स या टीवी शोज़ में आए होंगे। zoo में जाकर आपके बच्चे को शेर, हाथी, बड़े बड़े जानवर देखने को मिल जाते हैं, लेकिन एनजीओ में जाकर आपके बच्चे को हमारे सोसाइटी का, हमारे देश का सच्चाई पता लगती है कि हमारे देश में अभी कितनी cruelty हो रही है। मैं जानता हूँ आप सभी मेरी ये बात सुनकर ये कह रहे होंगे कि हमारे शहर में तो कोई गायशाला ही एक्टिव नहीं है, हमारे शहर में तो कोई एनजीओ ही एक्टिव नहीं है। लेकिन आप zoo के लिए 200-300 किलोमीटर सफ़र कर लेते हो। जो एनजीओ एक्टिव हैं, जैसे कि धर्मशाला में पीपल फार्म हो गया, होडल में देवी चित्रलेखा जी का हॉस्पिटल गौ सेवा धाम हो गया, और पंजाब में रामपुरा फूल में Gau Sewa Pariwar का हॉस्पिटल हो गया। देखिए, ज़िंदगी आपकी है, सोच आपकी है। क्या आप zoo में जाकर 400-500 रुपये की टिकट खरीद कर उन जीवों पर हो रहे अत्याचार को बढ़ावा देना चाहते हैं, या आप दूसरी तरफ किसी भी एनजीओ में जाकर जो आपसे कभी कुछ नहीं मांगती वहाँ पर जाकर कुछ सीखना चाहते हैं और इस animal cruelty को रोकने के लिए उनकी मदद करना चाहते हैं।